हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल Cooking Mukhiya पर। आज हम आपके लिए चटपटा Healthy के साथ साथ कम समय में तैयार होने वाला sabudana का नाश्ता लाए हैं। इसे आप लंच बॉक्स या टी टाइम में भी बना सकते हैं। तो ये रेसिपी बहुत आसान है, तो चलिए शुरू करते इसे बनाना। यहाँ पे हमने एक कप sabudana लिया है, तीन से चार घंटे इसे हमने फुला दिया था। तो देखिए इस तरह से हाथ से प्रेस करने में ये आसानी से टूट जा रहा है। अब इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ पे हमने तीन आलू को कद्दूकस कर लिया था, तो इसे भी डाल देंगे। अब थोड़े से मसाले डाल लेते हैं। एक चौथाई टीस्पून हमने लाल मिर्च लिया है और स्वाद के अनुसार नमक, और यहाँ पे हमने ये चाट मसाला लिया है एक चौथाई चम्मच, और हरा धनिया। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपके sabudana में पानी ज़्यादा हो गया है तो आप इसे छलनी में करके रख सकते हो। अब यहाँ पे हमने थोड़े से कॉर्न भी डाले हैं। अब इस तरह से ग्रिलर में ऑयल लगा लेंगे अच्छे से। इसे आप व्रत में भी बना सकते हैं, बस जो आप व्रत में खाते हो वही चीज़ें इसमें डालें, बाकी स्किप कर दें। अब यहाँ पे हमने आलू और sabudana का जो मिक्सचर बनाया था उसको हमने इस तरह से फैला दिया है। इस पे हमने थोड़ा सा चीज़ क्यूब्स भी रखे हैं, इसको हम ढक देंगे और थोड़ा सा ऑयल या घी इस तरह से लगा देंगे और गैस पे इस तरह से हम इसको अलटते पलटते क्रिस्पी होने तक हम सेक लेंगे। ये नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनता है और इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें। देखिए तो हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। इसे आप व्रत में भी बना सकते हो। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। इसी तरह से हमने दूसरा भी बना लिया है। Thanks for watching, take care, bye.